अस्सलाम वालेकुम eight class how are you eight class eight class बच्चों साइंस का देखें पेज नंबर फोर्टी नाइन पे हमारा टॉपिक है green house effect effects of human activities हम लोगों ने पढ़ने हैं। Green house effect when sunlight falls on the earth a small part of it is absorb to the earth and is converted to heat energy जब सूरज की रोशनी ज़मीन पर पड़ती है तो इसका कुछ हिस्सा ज़मीन जज़ब कर लेती है और उसे हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है, तब्दील कर देती है। A part of this heat energy is reflected by the earth back to the atmosphere कह रहे हैं कि इस हीट एनर्जी का कुछ हिस्सा जो ज़मीन है, फ़ज़ा में रिफ्लेक्ट कर देती है। मीन्स के फ़ज़ा में एटमॉस्फेयर में जब रिफ्लेक्ट करती है तो some gases present in the atmosphere तो जो कुछ फ़ज़ा में जो गैसेज हैं वो प्रेजेंट होती है, मौजूद होती है लाइक कार्बन डाइऑक्साइड है मैथीन ऑक्साइड्स है नाइट्रोजन है वाटर वेपर्स ई हैं trap a part of the heat reflected by the earth causing increase the atmospheric temperature तो क्या होता है, ये जो सारी गैसेज हैं, ये ज़मीन की रिफ्लेक्ट करदा हीट एनर्जी का कुछ हिस्सा जज़ब कर लेती हैं, जिससे जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो जाता है, वो बढ़ जाता है। These gases are called green house gas and the phenomena is called green house effect. कह रहे हैं कि ये गैसेस ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट कहलाती हैं और इस जो, इस फिनोमेना को कहते हैं ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट। ठीक है, ये हो गया ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट, आप लोग को समझ आ गई इसकी। इसके बाद है पेज नंबर फिफ्टी पे है
डिप्लेशन।
ओजोन डिप्लेशन क्या है, हम लोग देखेंगे कि a layer of ozone O three in the upper atmosphere of the earth stop the ultraviolet rays coming from the sun to the earth. कह रहे हैं कि ज़मीन से बुलंदी पर जो फ़ज़ा में ओजोन की तह है, ओजोन ओ थ्री की, ओजोन की तह सूरज से आने वाली अल्ट्रावायलेट शुआओं को ज़मीन पर पहुंचने से रोकती है। In this way the living things on the earth remain safe from harmful effects of the ultraviolet radiations come from the sun. इस तरह से जो ज़मीन पर पाए जाने वाले जो जानवर हैं, जानदार हैं, वो सूरज से आने वाली अल्ट्रावायलेट शुआओं को जो उसके नुकसानदेह असरात से उनसे महफूज रखते हैं। देन देखें chlorofluorocarbon C F C S है which are used in air conditioner, refrigerator, spray spray cans etc enter the air on leaking from the appliances on reaching the ozone layers and the react with ozone and cause thinning of this layer. कह रहे हैं कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं C F C S air conditioner, refrigerators और जो एरोसोल स्प्रे के डब्बों वगैरह में जो इस्तेमाल होते हैं, इन आलात से जो रिसने के बाद वो सारे केमिकल्स हैं वो फ़ज़ा में दाखिल होते हैं, तो उसकी तह में पहुंचकर ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स ओजोन के साथ जब मिलते हैं तो ओजोन की एक तह पतली हो जाती है और इस अमल को क्या कहते हैं, hence the ozone layer is depleted, the phenomena is called ozone depletion. तो इस फिनोमेना को ओजोन डिप्लेशन कहते हैं। जब ये सारे केमिकल्स रिएक्ट होकर आपस में मिलते हैं तो एक तह बन जाती है और उसे ओजोन डिप्लेशन कहते हैं। ठीक है।